आलू पालक की बहुत ही स्वादिष्ट सब्ज़ी है तो आप हमारे इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए, एकदम यूनिक रेसिपी है। थैंक यू सो मच. अगर आप देखते हैं तो नहीं भी देखते हैं तो भी थैंक यू. हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो SBT कम मिर्च मसालों से तैयार सब्ज़ी बताती है और विभिन्न प्रकार के नाश्ते और व्यंजन भी बताते हैं। तो डेली खाने के लिए इस तरह से आप सब्ज़ी बनाइए पालक की। तो ये मैं पाँच से सात जूरी पालक था, इसको अच्छी तरह साफ करके धोकर काट ली थी। ये दो चम्मच तेल, राई, तेल गरम होने के बाद तड़का के लिए राई दी हूँ। और ये पकी हुई हरी में से लाल मिर्च है। आलू आलू धोकर छीलकर साफ काट ली हूँ, उसमें दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई है। तो मीडियम आंच में आलू को तीन चार मिनट, पाँच मिनट तक अच्छी तरीके से चम्मच चलाते हुए भून लेना है। अच्छे से फ्राई हो जाए, फिर उसमें भाजी डालूँगी। तो लास्ट तक हमारे वीडियो को ज़रूर देखिए। फर्स्ट टाइम आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कर लीजिए। और आप लोगों का धन्यवाद लाइक सब्सक्राइब करने वालों को। आप लोगों के ही चलते हमारा चैनल ग्रो कर रहा है। Thank you so much. तो ये बहुत ही स्वादिष्ट और यूनिक रेसिपी है आलू पालक की सब्जी या पालक भाजी आलू की सब्जी। तो ये दो मिनट हो गए हैं, अस्सी परसेंट आलू पक चुका है। अब ये दस बीस परसेंट जो बाकी है वो भाजी के साथ अच्छी तरह से पक जाएगी। तो भाजी को मैं साफ करके और काट ली हूँ और उसके बाद ये देखिए इसका कलर भी चेंज हो चुका है आलू का। अब इसमें पालक की भाजी को डालूँगी। ये कटी हुई पालक की भाजी है और इसको साफ धो ली हूँ। अब मैं भाजियों को किस तरह काटना है और धोना है ये विधि भी मैं बहुत बार बता चुकी हूँ। तो उम्मीद है कि हमारा ये यूनिक रेसिपी आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। हर कोई अपने घर में पालक आलू की सब्ज़ी बनाते हैं, पर हर किसी का तरीका अलग होता है। हमारे तरीके से बनाइए।
दस मिनट में सब्ज़ी भी तैयार हो जाएगी और बहुत ही स्वादिष्ट सब्ज़ी है ये। बिल्कुल हमारी जो सब्ज़ी होती है, अभी गुप्त नवरात्रि चल रहा है, इसलिए हम बिल्कुल भी लहसुन प्याज का उपयोग नहीं करते, एकदम सात्विक भोजन बनाते हैं। और आप इस तरह से बनाकर खाएँगे तो आप भी समझ जाएँगे कि लहसुन प्याज कोई ज़रूरी नहीं है सब्ज़ी में। तो आप भी इस तरह बना के ज़रूर देखिए। लहसुन प्याज डालने से टेस्ट ज़रूर बढ़ता है, पर ये भी बिना लहसुन प्याज का है, सात्विक सब्ज़ी है, ये भी उस सब्ज़ी से कोई कम नहीं होती। तो एक इस बार आप इस तरह से सिंपल सब्ज़ी बनाकर देखिए तो आप समझ जाएँगे कि सच में ये सब्ज़ी बहुत स्वादिष्ट है। और दो मिनट के लिए ढक दी हूँ ताकि भाप से ये सब्ज़ी और भी अच्छी तरीके से पक जाए। अब ये आलू और पालक की भाजी देखिए भाप में एकदम अच्छे से पक चुकी है। तो भाजी खाना चाहिए, हरी पत्तेदार सब्ज़ी। ये टमाटर है जो मैं चार प्रकार से चार टुकड़ों में उसको कट की हूँ। बीच से बस कटने की इस तरह से भाजी और के अंदर में, सब्ज़ी के अंदर में उसको घुसा के और ढक दीजिए और भाप में ही ये टमाटर पक जाएगी तो इसका स्वाद ही अलग होता है कट करके डालने से। और ये भाप में पकने से सब्ज़ी के अंदर में जो उसका फ्लेवर आता है वो बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप एक बार इस तरह से टमाटर को डालकर बनाइए, एकदम अच्छे से टमाटर गल भी जाएगी और उसके छिलके भी बाहर निकल जाएँगे। तो एक एक मिनट, डेढ़ मिनट में ये टमाटर का छिलका बाहर भी निकल जाता है और अच्छी तरीके से गल भी जाते हैं। मैं आपको आलू दिखाती हूँ, ये अच्छी तरीके से देखिए पक चुका है। हल्दी, नमक, लाल मिर्च, धनिया पाउडर है। इसको मैं टमाटर के अंदर में डालूँगी ताकि ये टमाटर गल भी जाए और उसका स्वाद भी अच्छा लगे। तो इस तरह से उसके अंदर में डाल देने से दो मिनट भी नहीं लगेंगे, पूरी सब्ज़ी एकदम अच्छे से तैयार हो जाती है। अब मैं इसको ढक दूँगी। हमारे छत्तीसगढ़ में भाजियों को बनाने का तरीका ही अलग होता है, जो हेल्दी भी होता है और कम मिर्च तेल मसालों से बना हुआ सब्ज़ी होता है, जो स्वाद भी अच्छा रहता है बिल्कुल देसी तरीके से। ये देखिए कि कितने अच्छे से गल चुका है टमाटर और भाजी भी अच्छे से पक चुकी है।
तो अब सब्ज़ी पाँच मिनट के अंदर में तैयार हो जाएगी। आप चाहें तो इसमें दो तीन चम्मच या आधा कटोरी पानी डाल दीजिए, जिससे कि सब्ज़ी अगर थोड़ी ग्रेवी या सूखी जैसा भी आप खाते हैं तो ये पालक की सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है। तो देखिए टमाटर एकदम गल चुका है। तो इसको अलग से तेल के साथ भुनने की, अलग से भुनने की ज़रूरत ही नहीं है। टमाटर पालक की भाजी और आलू में एकदम मिक्स हो चुका है। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है, खाने में भी बहुत स्वादिष्ट है। तो आप इस सब्ज़ी को चावल के साथ खाइए, रोटी में खाइए, पूड़ी पराठा जिसमें भी खाइए, बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी है। केवल दिखने में ही नहीं, खाने में भी है। और सिंपल सब्ज़ी है। दस मिनट से पंद्रह मिनट में ये पूरी सब्ज़ी काटने से लेकर धोने से लेकर में पूरी तैयार हो जाती है और फटाफट बन जाती है ये सब्ज़ी। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, फर्स्ट टाइम आए हैं तो, और लाइक कर लीजिए वीडियो को। लाइक करते हैं तभी समझ में आता है कि हमारा वीडियो आप लोगों को पसंद आई कि नहीं। तो हमारी पूरी सब्ज़ी तैयार हो गई है। थोड़ी सी गरम मसाला और धनिया पत्ती भी डाल देना है। गर्मा गर्म है, एकदम स्वादिष्ट सब्जी है, यूनिक रेसिपी है। आप इस तरह से बना के खाइए, दस मिनट में सब्जी तैयार हो जाती है। तो पालक की भाजी और आलू के साथ ये सब्जी बहुत ही टेस्टी है। Thank you so much आप सभी को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। तो गर्मा गर्म आलू पालक की सब्जी तैयार हो गई है। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है। तो एक बार इस तरह से हमारे तरीके से बना के खाइए, बिल्कुल देसी तरीके से बना हुआ है, सात्विक सब्जी है। Thank you so much आप सभी को।